नमस्कार मैं हूं मंगा सिंग तो आज हम सुर्य नमस्कार का व्यास करेंगे सुर्य नमस्कार किस प्रकार बच्चों की सखाएं और इस आसन से क्या लाब हैं जैसा कि आप सभी जानते हो सुर्य नमस्कार प्राते काल सुर्य जब उद्य होता है कि प्रशुर्य नमस्कार करते हैं और सुरे-नमस्कार धेरे क्या बहुत मैं मैं बताँ किस परकार आप सुर्य नमस्कार को अरंब करके सुर्य नमशकार का लाब ले सकते हैं तो जो इसकी पड़फर में ुद्वास्त हुती है यह होती है नमशकार नमश्कार के बाद दूसरे वस्ता होगी हस्पुतानासन तो आथों को लेके आएंगे सामने उग्रिया खूल देंगे पुरी और शांस को लेते हुए कि इस वास्ता में रहेंगी उसके सान्स को छोड़दे च some caught up you अब हमने सांस को छोड़ देना है इसके बाद वापी सांस को लेते हुए अंजनी असन महेंगे एक पार आगे दूसरा पिछी जो सामरे का गुठना होता सामरे पैर का इसको बिल्कु शिता रखते हैं तो जो पिछ वाला गुठने है वो सिता होगा जिमिन के साथ लगा होगा तो आप अच्छा से देख सकते हो यह इसकी चोथी वस्ता है तो पांच में अवस्ता होगी वोगी कुम्बक दंड सांस को रोके रखना है और कुम्बक दंड वस्ता में आए ना है थोड़ा इस बाग को थोड़ा से उठाके रखेंगे कुम्बक दंड वस्ता आएगी इसके बाद जो अगली वस्ता होती है वो होती है अस्टांग नमस्कार तो पहले गुठनों को जमीन पर खेंगे पिर आगे से सीने का बाग जमीन पर लगाते हैं और जो कुलों का बाग है वो उठा रहेगा तो ये छटी वस्ता है इसकी उसके बाद सात्मी वस्ता जो होती है यहीं से हम अभी सांस को लेती हुए बजंग असन में आते हैं यह इसकी साथ में वस्ता है आठमी वस्ता इसकी क्या होगी अधो मुक्षवानासन तो जो कुलों को बाग इसको उठाएंगे तिरकोन में समाजेंगे चलो बटा चींज करो इस प्रकार अधो मुक्षवानासन में रहेंगे इसके वाद जो नौमी वस्ता है वापिस तो मचोथी वस्ता को नौमी में करते हैं जनियासन को जिस पैर को पहले पिछे लेगे उसी को आगे रखना वापिस यह नौमी वस्ता इसकी है सुर्य नमस्कार की दवस्तमी वस्ता में क्या करते हैं जो तीसरी वस्ता उसको दस्वी में उदर आते हैं पाद अस्तासन को अब दूसरे पैर को वापिस आगे ले आते हैं जो ग्यार्मी वस्ता होगी वह होगी हस्त उतानासन जो दूसरी वस्तास इसको ग्यार्मी में करेंगा वापिस पिछे देखा बुरा जो कोई मेर अपने कमर का बाग जुकाना होता है पिछे की तरफ मोड़ना होता है बुटनों को नहीं जुकाना है उसके बाद जो बार्मी वस्ता है पहले वस्ता को द्वारा बार्मी में रिपीट करते हैं नमस्कार तो इस प्रकार आपका सुर्य नमस्कार है जो वो पूर्ण होता है तो इसी प्रकार आप कीजिस से थोड़ा तेज करोगे सीखने के बाद में ज्यादा तेज करने से लेकिन ऐसा नहीं कि आपने सुर्य नमस्कार कर लिया तो बाकी कोई योगासनों का महतव नहीं रहता वह भी अपनी जगा महतवपुर्न है यह अच्छा है तो इसको आप दीरे दीरे तीम चार बार करते हो अगर आप तेजी से 20 बार करते हो तो तीम चार बार में उतना तो सुर्य नमस्कार का ब्यास असे से कीजिए खुद करें और अपने बच्चों को भी जिखाएं धन्यवाद